लोग सभा चुनाओ 2024 के चार चरणों के चुनाओ खत्म हो चुके है अब पाचवे चरण के चुनाओ के लिए सभी पाल्टिया जोल लगा रही है वही देश के सबसे बड़े सियासी सूबे यूपी में भी सब्ता पक्ष और विपक्ष के बीच वार पलटवार और तल्ख बयान बाजियों का सिलसिला बदस्तूर जारी है खासकर अमेची से बीजेपी की ओर से तीसरी बार मैदान में उत्री स्मृती इरानी और इस बार कॉंग्रेस की तरफ से राय बरेली सीट से ताल चोक रहे राहूल गांधी के बीच छिडी जुबानी जंग दिन पर दिन तेज होती जा रही है केंद्रिया मंत्री और अमेची से बीजेपी उमीदवार स्मृती इरानी लगातार जंसभाओं को संबोधित कर नहीं है इस बीच हाल ही में जब वो अमेची के लोगों के बीच पहुची तो उन्होंने कॉंग्रेस की तुलना रावर से करते हुए जमकर हमला बोला स्मृती इरानी ने यहां तक कह दिया कि हम किसी को छेड़ते नहीं है लेकिन छेड़ोगे तो छोड़ने की फितरत हमारी भी नहीं है अमेची ने देश की लोगतंत्र में एक सुनहरा इतिहाद पचा जब साल 2019 के चुनाओं में कांग्रेस के राष्ट्य अध्यक्ष को अमेची की जन्ता ने हराया दो हजार चौबीस में भी अमेची की डेव तुल्य जन्ता ने वोट पढ़ने से पहले ही कांग्रेस पार्टी को एक सक्थ संदेश देते हुए संक्रेश अपना भारतिय जन्ता पार्टी के प्रती आदर सत्कार दिखाया चुनाओं बनने से पहले ही कांग्रेस पार्टी ने छेटी से अपना बोरिया बिस्तर बांग दिया और राइबरेली चले गए आज राइबरेली के हमारे पूर्वद्यक्ष दिलिपी आदर जी यहां जोहें पधार है जन्ता को सचेत करने के लिए कि गत पांच वर्षों में राइबरेली की छेती की जन्ता को भी अगर कोई चुनाओती का सामना करना पड़ता तो वो अमेधी वालों के पास सयोग मां की जो तारीक है आपके और आपके परिवार के भविश्य को निधारिक करने वाली तारीक है योगी जी की सरकार है मोदी जी की सरकार आने वाली है दोनों सरकार के बीच में समन्वे को करवाना है और छेत में 20 मैं को कमल का बटन दबाना है यहाँ पर मेरी सही बहने उपस्तित है, समानित भाई उपस्तित है आज कोई इस बात से इंकार नहीं करेगा कि जब करोना की महमारी आई तब कांगेस पार्टी का एक भी नेता, एक भी कारिकर्टा जनता के मद्ध में काम करता हुआ नहीं पाया गया जब करोना की मामारी आई तब भार के जनता पार्टी की करिश्ट गाउं गाउं जाकर मास्क और सैनिटाइजर बाटा मैंने स्वैम पूरे छेट में अक्सीजन के प्लांट लगवाए जिस जिसकी दरकार थी उसको अस्पताल पहुचाया हर हस्पताल में डवाई का विशेश प्रबंद करवाया और मोदी जी के सानित में हर परिवार तक मुपत का टीका पहुचाया सबने टीका लगाए कि ने लगाए किसने टीका लगाए हर दो लगाए कि तील लगाए दो, अब टीके, एक टीके की कीमत बाजार में 600 रुपईया दो लगाएं जाधा तो 1200 रुपईया माँ भाभी तीन लगाई हैं तो इसका मतलब 1800 रुपईया हम सब जानते हैं गरीब की जेब में अपने लिए जान बचाने की टीके के लिए 1800 रुपईया नहीं नहीं परिवार में अगर पांच लोग हैं तो खर्चा आता 9000 रुपईया मात्र टीका करण के लिए गरीब परिवार के पास 9000 रुपईया नहीं था इसलिए आज अशोग भले ही मेरे लिए वोट मांग रहा हूँ लेकिन मैं वोट मांग रही हूँ उस नरेंद्र मोदी के लिए जिसने महमारी से गरीब की जनता की जान बचाए हूँ आज भले ही अशोग मेरे लिए वोट मांग रहा हूँ लेकिन मैं वोट मांग रही हूँ उस नरेंद्र मोदी के लिए जिसने हर गरीब तक मुफ्सका रहा रहा है भाजपा की सरकार में पहुंचा है राशार आये की नहीं आये आया ना आज बले ही अशोक मेरे लिए वोट मांग रहा हो लेकिन मैं वोट मांग रही हूँ उस नरेंद्र मोदी के लिए जिनके सानिध्य में हमने पूरी हजार गरीब परिवारों को आवास दिलवाए है आज बले अशोक मेरे लिए वोट मांग रहा है मैं वोट मांग रही हूँ उस नरेंद्र मोदी के लिए जिनोंने चार लाग परिवारों को छेत्र में शौचाले दिलाया उस नरेंद्र मोदी के लिए वोट मांग में आई ह जिसने छेत्र में तीन लाग पचास हजार परिवारों तक ललका पहुचाया तेड़ लाग परिवारों तक विजली का कनेक्शन पहुचाया और सलोन में दल बहादूर कोरी की याद में पॉलिट टेकनीक भी बनाया गोमती नदी का पुल जगदीशपूर से आ रही हूँ वहाँ पर गोमती नदी का पुल बनाया और दल बहादूर कोरी ने वर्षों की जो मांग जनता की उठाई सही नदी का पुल भी भाजपा की सरकार के आदेश पर बना इसलिए आज आपके मध्य में कहने आई है कि 5 साल में से 2 साल था करोना का महमारी का हमने 3 साल में वो काम कर दिखाया जो 30 साल पुरे छेत्र में ना हो पाया आज यहाँ पर कई परिवार ऐसे हैं जो साल का 6 अजार रुपईया पाते हैं अपने खेट के लिए किसान सम्मान भीधी का पाते हैं कि नहीं पाते हैं पाते हैं ना ये छेत गवाद कि जब यहाँ पर कांग्रेस का सांसर था तो कांग्रेस के सांसर के चलते एक भी किसान के बैंक के खाते में अखनी तक नहीं आई आज मोदी जी का संदेश लेकर आएंगे 20 तारी को कमल का बटन दबाओ और आने वाले 5 साल मुफ्त का राशन मोदी सरकार से पाओ 20 तारी को कमल का बटन दबाओ और आने वाले 5 साल किसान अपने खेज के लिए 6,000 रुपईया पाओ यहाँ कई परिवार ऐसे हैं जो आयूशमान भारत योजना का लाब लेते हैं साल में 5 लाख रुपई का इलाज मुफ्त में मोदी जी कराते हैं मैं अशोक आपके मार्द्यम से जन्ता को बतलाना चाहती हूँ चेत्र में 7 लाख लोगों को आयूशमान भारत का कार्ड मिल चुका है 35,000 लोगों का आयूशमान भारत योजना के चलते 5 लाख रुपईया प्रतिव्यक्ति इलाज हो चुका है आज मोदी जी का संदेश लाई हूँ आज मोदी जी का संदेश लाई हूँ कि जितने भी वरिष्ट नागरिक हैं चाहे परिवार कोई भी हो, वर्ग कोई भी हो, वर्ण कोई भी हो, समुदार कोई भी हो, धर्म कोई भी हो जितने भी वरिष्ट नाग्रिक हैं वो भी पांच लाख रुपे का हर साल मुफ्त में उप्चार पाएंगे, अगर हम सब मिलकर कमल का बटन दबाएंगे, योगी मोदी की सरकार के बीद समन्वे कपुल दीदी सृती इराणी के नाम का बनाएंगे. आज यहां पर आप सब के सम्मुख मुझे कहते वे प्रसंदता है कि इस छेत्र में कम से कम विदान सभा छेत्र में सो सड़के एती हैं पक्की, जो बनाने का सवभाग्य मुझे प्राप्ट गुआ. जो छेत्र लापता सांसद के नाम से जाना जाता था, आज इस छेत्र के सांसद का पता ये है कि वो मुख्याले गौरी गण्यु में रहती है. लेकिन आज एक मादा और सलोन दिदान सभा छेत्र में करके जाता हैं। यहां पर कही लोग ऐसे हैं, जिनको मैं ने अयुध्या जी से अक्षत भिजवाया, प्रसात भिजवाया है की नहीं है? प्रसाद और अक्षत, कितनों को मिला राम जी का? सबको मिला, कितने राम भक्त रहा है, भहिया बता दो. सड़क पे जो खड़े वो नहीं है क्या हैं कि नहीं हैं अब कांग्रेश पे एक कह दिया कि अगर राम भक्त भी वोट डालेगा कांग्रेश के पक्ष में तो वो मंदिर के निर्माण का निर्णे बदल नहीं है अब इतना अंकार को अशोक रावन में भी नहीं था राम जी के मंदिर के निर्माण को पलट दे ऐसी ताकर किसी में नहीं मैंने का भई अशोक तो सलोन में है मैं गौरी गंड़ में हूँ हमारे यहां अनुमान गड़ी का अनुमान जी का मंदिर है दम है कांग्रेश में तो दोता का हाथ लगाकर ओं आ इइन शेयश ना यूओ列 दी तो हम दी हमेटि वाले हूँ हमने सभी धर्मों का सम्मान किया अमेटि इस बात की साक्षि है सभी धर्मों का सम्मान oll किया विना पक्रशृपात के सब का काम किया हम किसी को चेड़ते नहीं है लेकिन कांगरेश व लंका बनी थी सोने की कांग्रेस ने भी देश का बहुत सोना लुटा है लंका बनी थी सोने की राम जी से पहले राम बक्त पहुचे थे लंका जिनका नाम का क्या नाम दा? क्या नाम दा? और हनुमान जी ने क्या किया था? तो इसलिए आज राम बक्तों से कहने आई हूँ लोग तंतर के मंदिर में मंदिर में पुश्प चड़ता है ना लोग तंतर के मंदिर में हमें कमल का फूल चड़ाना है इसलिए राम बक्तों से कहती हूँ 20 तारी को वक्तो कमल का बटन, कमल का बटन, कमल का बटन, तो बोलो भारत मता की, भारत मता की गौरतलब है कि पाँचवे चरण में 8 राजियों की 49 सीटों पर 20 मई को वोट डाले जाएंगे इस चरण की चुनाओं में कई होट सीटों पर वोट पढ़ने हैं, कई दिगजनेताओं की किस्मत पर जमता मोहर लगाएगी पाँचवे चरण में लखनव में लक्षा मंतरी राजनाथ सेंग, अमेठी से स्प्रती रानी, रायबरेली से राहूल गांधी, मुंबई उत्तर मध्य से उज्ज्वल निकम, मुंबई उत्तर से पियूश गोयल चुनावी मैदान में है दूसरे तरफ बिहार में सारन सीट से राजीव प्रताप रूडी और रोहिनी आचार्य की बीच मुकाबला होगा वहीं बिहार की हाजी पुर सीट से चिराग पासवान उम्मीदवार है पिलाल इस खबर में बस इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए बने रहें इंडिया पबलिक खबर के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले झाल झाल